Hello friends, welcome back to my channel EarthMom dehradun. मैं हूं ज्योति और वेलकम है आप सभी का मेरे चैनल में। चैनल में नए हैं तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो पसंद आई तो लाइक भी करें, साथ ही साथ नीचे एक बेल नोटिफिकेशन है, इसको जल्दी से हिट कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। उसी के साथ आप लोगों को मैं एक छोटा सा इंट्रोडक्शन अपना दे देती हूँ। मैं रिएक्शन एंड रिव्यू वीडियोज़ बनाती हूँ आपके favourite bloggers, trending topics, current controversies. तो अगर आपका भी कोई ऐसा फेवरेट ब्लॉगर है या कोई ऐसी कॉन्ट्रोवर्सी या टॉपिक है जिस पे आप चाहते हैं कि मैं रिएक्शन दूं, तो आप लोग वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और येस, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को वीडियो भी मेरा कैसा लगा। इसी के साथ आज का रिएक्शन वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। वैसे ये वीडियो मैं नाइट में शूट कर रही हूँ, लेकिन आप लोगों को ये आज मॉर्निंग में अराउंड इलेवन मिल जाएगा, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मेरे को कल रात में, मतलब कल रात में ऐसी चीज़ें पता चली जिसके बाद लेट नाइट हो गई थी कोई वीडियो शूट करके अपलोड करने के लिए। इसीलिए मैंने वीडियो तो शूट कर लिया था, लेकिन अपलोड मैं आप लोगों को मॉर्निंग में कर रही हूँ। बेसिकली क्या हुआ था ना कि कल आप लोगों ने देखा होगा कि Manisha ने कम्युनिटी डाली थी और साथ ही साथ अपने इंस्टाग्राम पे उसने कुछ स्टेटस भी डाला था। और आप लोगों को अब तक ये भी पता चल गया है कि Manisha अपने ससुराल शिवान जा चुकी हैं आंटी के साथ, लेकिन Sachin उनके साथ में नहीं गए हैं। लेकिन वहां जाते जाते Manisha ने काइंडली, डायरेक्टली, इनडायरेक्टली एक मैसेज जरूर दिया है, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि दूध का जला हुआ छाछ भी फूक फूक के पीता है। और इस समय पे Manisha बहुत सारी चीज़ों को लेकर डाउटफुल है। डाउटफुल है तो डेफिनेटली उसने कुछ तो ऐसा चीज़ देखा होगा, कुछ तो ऐसा उसे फील हो रहा होगा जिसकी वजह से वो डाउट कर रही है। लेकिन उसने कैसे डाउट करा, क्यों डाउट करा, किस रीज़न से करा, ये चीज़ें अभी उसने सोशल मीडिया पे दिखाई नहीं है। लेकिन हाँ, अपने रिएक्शन के माध्यम से, अपनी कम्युनिटी के माध्यम से वो ये मैसेज ज़रूर सोशल मीडिया पे दे रही हैं कि अभी भी इनके जो हस्बैंड हैं और जगत दीदी हैं, they are in talking terms, और कहीं ना कहीं ये कॉन्टैक्ट में है और उसकी वजह से सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम हो रही है, इनसिक्योरिटी हो रही है, वो Manisha को हो रही है। लेकिन इस बात का कोई प्रूफ Manisha ने अभी एज सच नहीं दिया है। तो वहाँ पे Manisha का ना कल दो तीन जगह पे कम्युनिटी आया था और उसका रिएक्शन जायज़ भी था। अभी उसको शिवान के लिए निकले हुए वक्त नहीं हुआ था कि इसी बीच में उनके जो पति हैं उन्होंने इंस्टाग्राम से Manisha को block कर दिया। Manisha के साथ कुछ रील्स भी डिलीट कर दी। इनफैक्ट जो उनका मेन चैनल है, सुनने में ये भी आया है कि उनके मेन चैनल से कुछ व्लॉग्स भी डिलीट हुए हैं, जिसके बाद Manisha का बस्ट आउट होना देखिए नॉर्मल है। एक इंसान के साथ ज़िंदगी में जब बैक टू बैक चीज़ें गलत हो रही हो ना, तो चाहे उसमें थर्ड बंदे का इन्वॉल्वमेंट हो भी चाहे नहीं भी हो, लेकिन उसके दिमाग की सुई घूम फिर के वहीं जाएगी। लेकिन अगर Manisha के दिमाग की सुई घूम फिर के वहीं जा रही है और वो इतनी कॉन्फिडेंट है अपनी चीज़ों में, तो हो सकता है कि बैक कैमरा उसने कुछ ऐसी चीज़ें देखी हों जो ऑन कैमरा हमारे हिसाब से तो सब कुछ ठीक है कि सब अपनी अपनी लाइफ में मूव ऑन हो चुके हैं, सब अपनी अपनी लाइफ में काम करना चाहते हैं, क्योंकि बैक कैमरा में क्या चल रहा है, क्या चीज़ें नहीं चल रही, उन चीज़ों का आइडिया हमें नहीं है। उन चीज़ों का आइडिया इन लोगों को ज़्यादा अच्छे से होगा। तो उसके हिसाब से Manisha ने कल रिएक्ट किया था, क्योंकि उनके हस्बैंड ने उनको block किया था, कुछ रील्स डिलीट करी थी, कुछ वीडियोस डिलीट करी थी। उसी के साथ कल सुबह उसी के साथ कल सुबह मॉर्निंग से तो Manisha का कोई भी व्लॉग नहीं आया था, लेकिन बाय इवनिंग Manisha ने अपना एक व्लॉग भी शेयर करा, जो व्लॉग उनका भी एक दिन पुराना था, लेकिन शायद उन्होंने उस दिन वो व्लॉग अपने चैनल पे नहीं डाला और कल उन्होंने ये व्लॉग अपने चैनल पे डाला, जिसमें अगेन थोड़ी सी इमोशनल हो रही थी, थोड़ी सी शिकायतें थी। वो अभी भी उस चीज़ से अपने आप को मूव ऑन कर ही नहीं पा रही है और उस टॉपिक से आगे बढ़ ही नहीं पा रही है। अब अब इसके पीछे बैक कैमरा ऐसी क्या चीज़ें चल रही हैं जिसकी वजह से वो इन चीज़ों से आगे नहीं बढ़ पा रही है। लेकिन वहीं पे जगत दीदी ने ये बात डंके की चोट पे बोली है कि मैं किसी के साथ भी अब कांटेक्ट में नहीं हूँ, ना मुझे किसी के साथ कांटेक्ट में आना है, ना ही मैं कभी किसी के साथ कांटेक्ट में आऊंगी। उन्होंने ये बात डंके की चोट पे ऑन कैमरा बोली है, लेकिन गाइज हमें सिर्फ ऑन कैमरा ही चीज़ें पता है, हमें बिल्कुल नहीं पता कि ऑफ कैमरा चीज़ें क्या हो रही हैं। सो, Manisha ने अपने व्लॉग के साथ साथ एक कम्युनिटी भी शेयर करी थी, वो कम्युनिटी भी मैं पढ़ देती हूँ। मेरे चैनल से डीपी हटवाया गया, इंस्टा में भी block करवा दिया गया, क्यों करवाया जा रहा है ऐसा पहले भी मेरे साथ में देखना पसंद नहीं किया जा रहा था और ये फिर से नया ड्रामा स्टार्ट कर दिया गया है। क्यों मेरा सब कुछ छीनने में लगे हो यार, अब अगर पता लगेगा ना कोई भी कांटेक्ट में है तो सामने से सबको चीर दूंगी। सबसे पहली बात डीपी वाली बात वो कर रही है कि मेरा चैनल से मेरा डीपी हटा दिया, इंस्टाग्राम पे block कर दिया, लेकिन कहीं ना कहीं Manisha को अब ये समझना पड़ेगा कि ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ें पहले सामने वाले ने कराई हो अभी भी वही सामने वाला वो चीज़ें करा रहा है। लेकिन अगर Manisha के पास इस चीज़ का ज़रा भी कोई प्रूव है या Manisha को ऐसा कंफर्म हो गया है कि इन सब चीज़ों के पीछे कोई सामने वाला बंदा है, तो Manisha को फिर वो चीज़ें छुपानी भी नहीं चाहिए, है ना, क्योंकि वो सामने वाला बंदा डंके की चोट पे पब्लिक प्लेटफॉर्म में ये कमिट करके गया है, ये कमिटमेंट दे के गया है कि मैं कांटेक्ट में नहीं हूँ और ना ही मैं कांटेक्ट में आऊंगी। लेकिन अगर कहीं से भी कहीं से भी वो इंसान अभी भी इनकी ज़िंदगी में घुस रहा है या घुसा हुआ है या इन सब चीज़ों के पीछे वो रीज़न है, तो Manisha को आके डंके की चोट पे एक्सपोज भी करना चाहिए और इस बारे में बताना चाहिए चीज़ों को दिखाते हुए, है ना। लेकिन यहाँ पे Manisha का कहना यही है कि ये ड्रामा फिर से स्टार्ट हो गया क्योंकि पहले भी ये चीज़ें हुई थी, लेकिन पहले हुई थी सामने वाले के कहे अनुसार, लेकिन अब सामने वाला कह रहा है या नहीं कह रहा है इस चीज़ के बारे में देखिए हम श्योरिटी के साथ नहीं कह सकते। और इस चीज़ पे कहीं ना कहीं देखिए Manisha भी श्योर तो नहीं लग रही है, क्योंकि उसने लास्ट लाइन में यही बोला है कि अगर, अगर मुझे पता लगेगा कोई भी कांटेक्ट है, यहाँ पे उसने भी एक सिर्फ आशंका जताई है कि अगर मुझे पता लगेगा कि कोई कांटेक्ट में है तो मैं चीर दूंगी।
समझ आया? तो यहाँ पे उसने भी यही चीज सिर्फ डाउटफुल वे में बोली है। उसी के साथ साथ उसने नीचे लिखा है, याद रखना पीठ पीछे गेम खेलना छोड़ दो तुम लोग, पीठ पीछे गेम खेलना छोड़ दो, अभी भी बहुत कुछ नहीं ला रहे हैं, लेकिन मेरा पर्सनल लाइफ में इतना मत घुसो। मेरे पति से मुझे ही block करवाया जा रहा है, ये क्या है? मुझे नहीं पता कि ये चैनल भी मेरे पास रहेगा या नहीं, बट इतना बर्बाद करने के बाद मत घुसो। याद रखना घर छोड़ के नहीं जा रहे हैं, बहुत जल्दी आएंगे। साथ ही साथ Manisha ने ये चेतावनी भी दी है कि ये मत समझना कि मैं घर छोड़ के चली गई हूँ, बहुत जल्दी मैं वापस भी आऊँगी। और रही बात चैनल मेरे पास रहेगा या नहीं रहेगा, I think हमें Manisha को इतना समझाने की ज़रूरत नहीं है चैनल के बारे में, क्योंकि Manisha हमसे ज़्यादा एक्सपीरियंस है चैनल के बारे में। Manisha ही वो इंसान थी जिन्होंने सबसे पहले इनके घर में सोशल मीडिया का काम शुरू किया था। एक चैनल को अपने अंडर में कैसे लेना है, उस चैनल को कैसे चेंज करना है, वो सब Manisha कर सकती है। वो पासवर्ड चेंज कर सकती है, वो फ़ोन नंबर चेंज कर सकती है, वो मेल आईडी चेंज कर सकती है और कोई भी एक चैनल अपनी ओनरशिप में लेके आ सकती है। इतना मुश्किल नहीं है। वो हर नंबर पे, रिकवरी नंबर पे अपना नंबर डाल सकती है, उस चैनल की ओनरशिप Manisha के ही हाथ में चली जाएगी। तो ऐसा मौका ही क्यों देना है कि वो चैनल आपसे छीन लिया जाएगा या उस चैनल को कोई आपसे छीन लेगा। इस चीज़ के लिए अपनी इन चीज़ों को सबसे पहले कर लो फिक्स, ताकि चैनल छीनने का झंझट ही आपके आ, सर से हट जाए और आप एक चैनल की कंप्लीट ओनर बन जाएं कि इस चैनल पे जो चीज़ें आएगी वो आपकी मर्जी के बिना या आपके अलावा कोई डिलीट ना कर पाए। इसकी ओनरशिप आप ले सकते हो, जब चाहो तब ले सकते हो। सिर्फ आपको थोड़ा सा पासवर्ड चेंज करना है, थोड़ा सा मेल आईडी चेंज करनी है, थोड़ा सा अपना नंबर चेंज करना है, और ये कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं है। इस चीज़ को करो अगर कि डर है कि चैनल आपके पास से छिन जाएगा। उसके अलावा यहाँ पे क्या हुआ था ना कि कल रात को एक लाइव मैंने अटेंड करी, लेकिन उस लाइव से पहले मैंने एक और कम्युनिटी पढ़ी, वो कम्युनिटी है मोनिका जी की। अब तक तो आप में से बहुत सारे लोग उनको जान ही गए होंगे, मैं भी इसी कंट्रोवर्सी के बाद ही उनको जा, जानी हूँ, क्योंकि बहुत डीपली Sachin Manisha का केस वो ऑब्जर्व कर रही हैं और Manisha का हर हाल में सपोर्ट भी कर रही हैं और उनकी मदद भी कर रही हैं। उन्होंने एक कम्युनिटी डाली थी रात को, जिस कम्युनिटी में उन्होंने लिखा था कि अभी कुछ बातें मेरे सामने आई हैं और कुछ सबूत मेरे सामने आए हैं जो कि मैं अभी क्लियर तो नहीं कर पाऊंगी, बट लेकिन आपको ज़रूर बताऊंगी कि अब गेम कोई क्या चल रहा है और किस तरीके से चल रहा है। ये चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी, इसीलिए मुझे मजबूरी में चीज़ें बोल रही हूँ, अभी भी बोल रही हूँ, रुक जाओ, कुछ बड़ा होने से रोक लो। यहाँ पे जब मोनिका जी ने कम्युनिटी डाली थी तो उसके बाद उन्होंने एक लाइव भी करी थी। हालांकि उस लाइव में उन्होंने क्लियरली तो चीज़ें नहीं बताई, लेकिन हिंट के तौर पे उन्होंने ये बताया कि उनके पास कुछ ऑडियोज आए हैं, कुछ स्क्रीनशॉट आए हैं, जिस Audio और स्क्रीनशॉट में प्लानिंग हो रही है Manisha को बदनाम करने की। हालांकि ये पिछले चार पांच दिन से चीज़ें हो रही हैं, गलतियां सिर्फ दो लोगों की, जो गंदगी मचाई उन दो लोगों ने मचाई, लेकिन उन दोनों लोगों के अलावा भी जो भी इस चीज में आ रहा है वो हर बंदा कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज को लेकर टारगेट हो जाता है, चाहे उसका इस चीज में इन्वॉल्वमेंट हो चाहे ना हो, लेकिन उसको भी गंदा करने की कोशिश की जाती है। लेकिन ये गंदगी और बदनामी सिर्फ दो लोगों की है, लेकिन इसमें जो भी लोग दूर दूर तक भी शरीक हैं, नहीं भी है ना, वो भी इसमें बेचारे पिस रहे हैं। और वहीं पे अब जो खतरे की घंटी लहरा रही है वो कहीं ना कहीं Manisha के सर पे लहरा रही है। और इस चीज की शुरुआत मैं ये नहीं बोलूंगी कि किसी बाहर वाले ने कर दिया, हो सकता है कि मोनिका जी के पास कल कुछ Audio और कुछ स्क्रीनशॉट आए होंगे तो उनको ये गेम प्लान समझ में आ गया होगा कि नेक्स्ट जो गेम प्लान है वो ये है कि Manisha को कैसे इज्जत मिल रही है, उसको कैसे पब्लिक सपोर्ट मिल रहा है, या वो क्यों गंदी नहीं हुई। सब इसमें घुसने वाले लोग गंदे हो गए, Manisha कैसे बिना गंदे हुए वे इस गंदगी से बाहर निकल रही है या वो बाहर जा रही है। तो इसीलिए भी हो सकता है कि Manisha को बदनाम करने के लिए ये पूरा प्रपंच रचा हो, क्योंकि मोनिका जी ने ये बताया है कि उनके पास कुछ Audio, कुछ स्क्रीनशॉट आए हैं जो इस लेवल की गंदी प्लानिंग कर रहे हैं Manisha के अगेंस्ट में। और हो सकता है कि आज उन्होंने ये बात कल बोली थी, हो सकता है कि आज आपको कुछ वीडियो के माध्यम से उसके कुछ नमूने भी देखने को मिल जाएं कि उन्होंने जो एग्जीक्यूशन करी है बैक कैमरा, जो गेम रचा है बैक कैमरा, उसके आप लोगों को कुछ चीजें आज मिल जाएं, आज आप लोगों को देखने को मिल जाए कि किस तरीके से अब Manisha को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने बताया नहीं किससे क्या आया, किसने क्या बोला, ये सब चीजें उन्होंने नहीं बताया। लेकिन अगर आप यहाँ पे कम्युनिटी पढ़ेंगे ना दो दिन पहले Sachin की, तो शुरुआत उसने ही कर दी थी, लेकिन उसने कैरेक्टर को लेकर शुरुआत नहीं करी। उसने अपने मियाँ बीवी के झगड़े को लेकर जरूर शुरुआत करी कि मुझे टॉर्चर कर रही है, मेरे ऊपर शक कर रही है, मुझे ऐसे बोल रही है। वो अपने लड़ाई झगड़ों को लेके बात कर रहा था। लेकिन यहाँ पे जो लाइव में जो इंडिकेशन वो देना चाह रही है वो ये देना चाह रही है कि अब Manisha के कैरेक्टर को लेके भी बातें हो सकती हैं, क्योंकि ये गेम प्लान किया गया है और इस गेम प्लान के कुछ छोटे-छोटे सबूत या बड़े-बड़े सबूत इंस्टाग्राम के थ्रू उन्होंने रिसीव करे हैं, जहां पे जो अगला टारगेट है मिशन Manisha को बदनाम करो। सो, जितनी इस चीज को हम खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं उतनी ये चीज बढ़ती चली जा रही है। That means कि इज्जत से कोई भी इस कंट्रोवर्सी से बाहर नहीं आ सकता। हर किसी को इस कंट्रोवर्सी से बाहर निकलने के लिए बदनामी के समुद्र में डूब के बाहर निकलना पड़ेगा। एक लड़की ऑलरेडी अपना सब कुछ हार चुकी है, अपना पति, अपना परिवार, अपना सब कुछ, अपनी हंसी, अपनी जिंदगी, अपनी खुशी, और उसके बाद एकमात्र उसके पास एक चीज बची है, वो है इज्जत।
वो है इज्जत। तो अब सबसे अच्छा है कि इज्जत पे वार कर लो। जो बची खुची वो थोड़ा सा दिखा भी रही है ना अपने लिए खड़े होने की हिम्मत, थोड़ा सा आ जाती है कभी कभी जोश में, अपने लिए हिम्मत दिखा देती है। एक बार इसका भी चरित्र छलनी छलनी कर दो, ये भी कुछ बोलने के लायक नहीं रहेगी, ये भी अपने लिए एक आवाज खड़ी नहीं कर पाएगी और उसके जो हस्बैंड है कहीं ना कहीं उसको एक और मिल जाएगी चीज, एक और चीज मिल जाएगी, है ना, कि चलो ये भी गई, हम तो गए ही थे, अब हम किस बात की माफी मांगे, अब तो हम भी माफी डिजर्व नहीं करते क्योंकि ये भी हमारी कैटेगरी की आ गई। सो प्लीज यार, मतलब ये जो चीजें हो रही हैं ना, ये ठीक नहीं हो रही हैं, क्योंकि अगर सब लोग मूव ऑन करना चाहते हैं तो I think शांति से उन्हें मूव ऑन करते रहना चाहिए। और यहाँ पे Manisha के लिए भी मैं बोलूंगी कि Manisha के अंदर जो भी डाउट्स हैं, मैं ये भी जानती हूँ कि वो डाउट्स टाइम के साथ ही उसके दिमाग से जाएंगे, वो इतनी जल्दी नहीं जा पाएंगे। लेकिन अगर हस्बैंड वाइफ के बीच में लड़ाइयाँ हो रही हैं, उनके बीच में अगर झगड़े हो रहे हैं और इसके रीजन सिर्फ इनके खुद के पति हैं कि वो मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं, तो हर बार जरूरी नहीं है कि सामने वाला बंदा फोर्स भी कर रहा हो ना, ये भी हो सकता है कि कर रहा हो, लेकिन हर बार ये भी जरूरी नहीं है, क्योंकि जब अपना सिक्का खोटा होता है ना तो हम बाहर कितना भी चिल्ला लें, कितना भी चिल्ला लें, सोल्यूशन मिलेगा ही नहीं, क्योंकि गड़बड़ अपने घर के खुद के इंसान में है। आप बाहर वाले को कितना गाली दे दो, कुछ भी कर लो, वो सोल्यूशन दे ही नहीं पाएगा जब तक आपका खुद का बंदा, खुद का इंसान जो गलत है, तब तक वो सही नहीं होता। तो आप दुनिया को गाली दे लो, थक लो, थक जाओगे, हिम्मत हार जाओगे, लेकिन सही जो कर पाएगा वो सिर्फ Sachin है। तो Manisha की जिंदगी अगर कोई सुधार सकता है ना, तो जगत दीदी नहीं। जगत दीदी घर से बहुत दूर रहती है, 24 घंटे उस घर पे अवेलेबल नहीं रहती। अगर कि Manisha की जिंदगी कोई सुधार सकता है तो वो उसका खुद का पति है, उसका खुद का हस्बैंड वो चीजें सुधार सकता है, है ना। तो जब तक उसकी स्ट्रॉन्ग पावर, उसकी will power और उसके दिमाग में ये चीज नहीं आएगी ना कि मेरे को इस रिश्ते से मूव ऑन करना है, इस रिश्ते ने मुझे कुछ नहीं दिया, ह्यूमिलेशन दी, बदनामी दी, आज कहीं का नहीं छोड़ा, आज कहीं का नहीं छोड़ा, क्योंकि रिश्ता गंदे रिश्ते से शुरू हुआ था। भाई बहन के पवित्र रिश्ते को गंदे करके इन्होंने रिश्ता शुरू करा था, जिस रिश्ते का कोई फ्यूचर ना आज है ना कहीं है। हमेशा इन लोगों को इसी नजरों से देखा जाएगा कि इन्होंने गंदे रिश्ते को यहाँ पे अंजाम दिया, एक गंदे रिश्ते की इन्होंने शुरुआत करी। तो जब तक इनके खुद के हस्बैंड के अंदर ये will power नहीं आती ना कि मुझे सब चीजें यहीं के यहीं खत्म करनी है, और वो चीजों का पोस्टमार्टम करना छोड़ देंगे ना, ओवर थिंकिंग करनी, उसके बारे में सोचना, देखना, जिस दिन उन्होंने सच में अपने पास से सामने वाले को परमानेंट block कर दिया ना, उस दिन Manisha किसी से भी शिकायत नहीं करेगी।
क्योंकि सबसे पहले शिकायत जो बनती है और सबसे पहले जो उसका गुनहगार बनता है वो उसका खुद का पति है, जो सबसे बड़ा गुनहगार है Manisha का। और वो सुधर गया तो Manisha की लाइफ ट्रैक में आ जाएगी। तो Manisha को बाहर वालों को सुधारना ही नहीं है, Manisha को सिर्फ और सिर्फ अपने पति को सुधारना है। बाय हुक बाय क्रुक अपने पति को सही दिशा सही राह पे लेके आना है। वो आ गया तो Manisha की पूरी लाइफ सेट हो जाएगी। फिर चाहे कोई दीदी जी आए, चाहे कोई भी आ जाए दुनिया का, वो उनके रिश्ते को हिला नहीं पाएगा अगर एक बार उसका पति अपनी बीवी के काबू में आ गया, है ना। तो I hope कि आप लोगों को मेरा ये रिएक्शन वीडियो पसंद आया होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए, ढेर सारा प्यार दीजिए, सपोर्ट कीजिए और प्लीज़ किसी की भी बदनामी मत कीजिए। बदनामी जिसकी होनी थी, जिसकी होनी चाहिए थी, वो चीज़ें हो गई, लेकिन अननेसेसरली जानबूझ के किसी की बदनामी के लिए प्लानिंग, प्लॉटिंग, चीज़ें एग्जीक्यूट मत करो। ये बहुत गलत चीज़ें हो जाएंगी। सामने वालों को तो गंदा रिश्ता था, वो तो एक्सपोज होना था, वो एक्सपोज हो गया, लेकिन जिस लड़की का ऐसा कुछ भी नहीं है, अननेसेसरली उस लड़की को बदनाम करना, जो ऑलरेडी सब चीज़ें हारी हुई है, ऑलरेडी बुरी तरीके से टूटी हुई है, उसको और तोड़ना पाप के बराबर हो जाएगा। और मैं चाहती हूँ कि आप लोग इस चीज़ में बिल्कुल भी पार्टिसिपेट ना करें। इन लोगों को इनके हाल पे छोड़ दें, आज नहीं तो कल ये चीज़ें ठीक करेंगे। अगर सोशल मीडिया पे ये कुछ भी करते हैं तो उस चीज़ों पे हमारा पूरा हक बनता है इनको बोलने का, इनके लिए वीडियो बनाने का, इनके लिए बात करने का। जितनी भी गंदगी सोशल मीडिया पे करते हैं, गंदगी करते हैं तो गंदा सुनेंगे, अच्छा करते हैं तो अच्छा सुनेंगे। डिपेंड करता है कि क्या कंटेंट ये लोग यहाँ पे प्रेजेंट करेंगे। लेकिन उसके अलावा जो कंटेंट ये दिखा नहीं रही हैं, जो कंटेंट है ही नहीं, उस कंटेंट को प्लानिंग के तहत एग्जीक्यूट ना किया जाए। क्योंकि ये बात मुझे जस्ट अभी आ, उनकी लाइव में पता चली तो मैं बहुत शॉक हुई कि इस तरीके से भी कोई Audio आई है जहाँ पे Manisha के लिए प्रॉपर प्लानिंग हो रही है कि इस इस चीज़ को लेके अब Manisha की कैरेक्टर का असैसिनेशन होगा, which was very shocking. Anyways, चलिए आप लोग ध्यान दीजिए अपना भी और कमेंट सेक्शन करके बताना। आप लोग ध्यान दीजिए अपना भी। ये वीडियो यहीं एंड करती हूँ। Thanks for watching EarthMom dehradun.